दोस्तों अभी सिविक कॉइन की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट थर्टी सेंट से ऊपर देखने को मिल रही है। अच्छा खासा पंप इसकी प्राइस में देखने को मिला है। कल से अब तक इसकी प्राइस में ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का पंप देखने को मिला है और लगातार इसकी प्राइस में मूवमेंट हमें चार पाँच दिनों से देखने को मिल रहा है और तीन चार दिनों में ऑलमोस्ट इसकी प्राइस ने फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट का एक अच्छा पंप लिया है। तो इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, कौन से एरियाज है जहाँ तक आने वाले दिनों में इसकी प्राइस जा सकती है। अगर आपने प्रीवियसली एंट्री ले रखी है तो कौन से एरियाज है जहाँ तक आपको as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप इसको होल्ड रख सकते हो, किन एरियाज़ पर आपको एग्जिट होना है। दूसरा, किन एरियाज़ पर इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी यहाँ पर एथेरियम अर्न कर सकते हो। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। अभी फर्स्ट न्यूज़ तो यहाँ पर एक अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो क्रिप्टो बिल है वो यहाँ पर पार्लियामेंट में अनाउंस नहीं होगा। जो बजट सेशन अभी यहाँ पर चालू होगा इसे, उसमें यहाँ पर पूरी जो लिस्ट है वो दी जाती है कि कौन-कौन से बिल इंट्रोड्यूस किए जाएंगे पार्लियामेंट में। तो यहाँ पर जो क्रिप्टो बिल है उसका कहीं से कहीं तक नामो निशान नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं एक हमारे लिए अच्छी न्यूज़ है कि जो भी चीज़ निकल के आती, चाहे क्रिप्टो रेगुलेट होता या टैक्स इम्पोज करते, जो भी चीज़ें होती, लेकिन कहीं ना कहीं ये है कि एक फियर वाला माहौल ख़त्म हो गया कि अब आने वाले नेक्स्ट सीजन में जो भी होगा वो देखा जाएगा। <clears throat> जब तक टेक्नोलॉजी और यहाँ पर धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, सब टेक्नोलॉजी को अपना रहे हैं, तो वो चीज़ें होंगी। तो अभी इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस थर्टी सेंट से ऊपर चल रही है। डेली क्लोजिंग की बात करें तो यहाँ पर एक मूवमेंट अच्छा यहाँ पर देखने को मिला, ट्वेंटी सिक्स से ऊपर आज की क्लोजिंग हुई और नेक्स्ट जो अभी कैंडल बन रही वो भी एक अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल बन रही है। यानी यहाँ से हमें मूवमेंट देखने को मिला ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव सेंट से एक अच्छा मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिला। यहाँ पर अगर सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो अभी इसको जो सपोर्ट यहाँ पर रेजिस्टेंस एरिया है वो थर्टी वन सेंट वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस एरिया है, जो कि फिफ्टी मूविंग एवरेज है, डेली मूविंग एवरेज जो है ये वाली आपको अगर स्काई ब्लू वाली जो लाइन दिखाई दे रही है जो यहाँ पर इसको हिट कर रही है, वो वाला एरिया इसको यहाँ पर एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट एरिया है, ये रेजिस्टेंस एरिया है थर्टी वन सेंट से ऊपर वाला एरिया। तो यहाँ से ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो ये जो एरिया है फिफ्टी डेली मूविंग वाला, ये वाला एरिया इसको सपोर्ट मेंटेन करेगा। दूसरा, नीचे की तरफ अगर बात करें हम तो यहाँ पर हम जाते हैं वीकली क्लोजिंग पे, और वीकली क्लोजिंग में यहाँ पर जो हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज है ट्वेंटी थ्री सेंट, वो वाला एरिया यहाँ पर इसको सपोर्ट मिलेगा। और यहाँ पर प्रीवियसली पिछले वीक में भी इससे ऊपर ये रहा इससे ऊपर क्लोजिंग करी तो वो वाला एरिया सपोर्ट मेंटेन किया। और अभी अभी अगर मान बाई चांस प्राइस नीचे जाती है, थोड़ा रिट्रेसमेंट होता है तो ट्वेंटी थ्री सेंट एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया है, वो वीकली मूविंग एवरेज है हंड्रेड डेज़ का, तो वो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ऊपर की तरफ अगर हम बात करें तो थर्टी वन सेंट हो गए, इससे ऊपर क्लोजिंग करेगा तो यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा। इससे ऊपर के एरियाज़ की अगर हम बात करें तो जो फोर्टी सेंट वाला एरिया है वो वाला एरिया वीकली में फिफ्टी मूविंग एवरेज में रेजिस्टेंस एरिया है, जो कि प्रीवियस वहाँ से एक बार रिजेक्शन देखने को मिला। अगर आप देखिए स्काई ब्लू वाली लाइन, ये ये थर्टी नाइन के ऊपर यहाँ पर जा, तो ये वाले एरिया में यहाँ पर दो बार इसको रिजेक्शन मिला, एक बार यहाँ पर रिजेक्शन मिला, तीन बार यहाँ पर रिजेक्शन देखने को मिला और प्रीवियसली इस एरिया से ऊपर क्लोजिंग की तो ये सपोर्ट मेंटेन किया। <coughs> सॉरी, थोड़ी तबीयत ख़राब हो रही तो वॉइस में मिस्टेक हो सकती, तो ये सपोर्ट भी मेंटेन किया। तो यहाँ से ऊपर की तरफ अगर ये वीकली में क्लोजिंग करता फोर्टी सेंट से ऊपर, तो फोर्टी सेंट से इसको यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा और उससे ऊपर यहाँ पर अगर डेली वीकली क्लोजिंग करता और डेली भी, क्योंकि डेली में भी अगर बात करें तो जो टू हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज और हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज यहाँ पर क्रॉस हो रहा है और ये वाला एरिया जो है इसके लिए रेजिस्टेंस है और यही वाला एरिया थर्टी नाइन से लेके फोर्टी सेंट वाला एरिया ये रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है और यही वाला एरिया यहाँ पर इसको सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, ऊपर की तरफ क्लोजिंग करेगा। अभी हालांकि ये अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है, बहुत लोगों ने सिविक कॉइन को प्रीवियसली भी बाय किया है, इस एरिया पर बाय किया, इस डिप में thirty two, thirty four, thirty five cent के अराउंड में बाय किया है और मैंने खुद ने इसमें उस टाइम पर ट्रेड किया था, मतलब बाय करके सेल किया, ट्रेड किया, ख़त्म। होल्डिंग नहीं है मेरे पास, बाकी बहुत लोग होल्ड भी किए हुए हैं इस कॉइन को, तो उनका अमाउंट यहाँ पर ऑलमोस्ट रिकवरी के चांसेस है कि यहाँ पर उस प्राइस पर आ गया है। दूसरा, जिन लोगों ने यहाँ पर ट्वेंटी फाइव सेंट के अंडर या फिर ट्वेंटी टू जिस भी एरिया पर बाई किया है, जिनको twenty two thirty percent profit हो रहा है एज अ ट्रेडर, तो देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस एरिया है ये वाला। यहाँ अगर ये फोर आवर में भी क्लोजिंग करता है, फोर आवर में, हालांकि फोर आवर का भी हम देख लेते हैं, देखिए फोर आवर में अभी जो फिफ्टी मूविंग एवरेज है वो ट्वेंटी फोर सेंट से ऊपर देखने को मिल रहा है और टू हंड्रेड जो मूविंग एवरेज है फोर आवर का, हालांकि फोर आवर का ज़्यादा काम नहीं करता, लेकिन हम नॉर्मली अगर देखें तो ये ट्वेंटी सिक्स से ऊपर अगर अभी सपोर्ट इसने बना लिया है और थर्टी वाला जो एरिया है ये वाला एरिया यहाँ पर टू हंड्रेड आवर का मूविंग एवरेज है, तो ये वाला एरिया रेजिस्टेंस उसको फेस करने को यहाँ पर मिल सकता है। अगर प्रीवियसली देखें तो यहाँ पर सपोर्ट किया है, इन एरियाज पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फेस करने को मिला है, तो ये भी थोड़ा बहुत फोर आवर तक काम करता है।
टेक्निकली चीज़ें हैं। तो यहाँ पर वही चीज़ें हैं, थर्टी से ऊपर अगर ये फोर आवर में या डेली क्लोजिंग भी करता है, ये वाली कैंडल जो है फोर आवर वाली, ये भी उससे ऊपर क्लोज करता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट डेली क्लोजिंग <clears throat> वो ऊपर करता है, तो हम ऊपर वाले एरियाज देख सकते हैं। इसके बाद ऊपर देखिए एज ए ट्रेडर आप को पता है कि चार्ट्स वगैरह आप फॉलो करके किस टाइप से आपका देखिए सेटिस्फेक्शन लेवल कितना है, ट्वेंटी परसेंट का है, थर्टी परसेंट का, फोर्टी परसेंट का, कि देखिए अभी मार्केट थोड़ा सा मूवमेंट अब ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल रहा है। बीटीसी ने ऑलमोस्ट थर्टी एट से ऊपर डेली क्लोजिंग की है, तो हो सकता है ये फोर्टी वाला एरिया टच करता हुआ दिखे, फोर्टी वाला एरिया वहाँ से रिजेक्शन एरिया, तो हो सकता है वहाँ ट्राई करे फोर्टी वाला एरिया बीटीसी। तो आप यहाँ थर्टी टू सेंट वाला एरिया तक देख सकते हैं सिविक कॉइन को, और आपको प्रॉफिट होगा। बाकी चार्ट्स वगैरह फॉलो करके as a trader short term का पर्सपेक्टिव है तो फोर्टी से लेके ऊपर वाला एरिया, नेक्स्ट जो एरिया है इसको फिफ्टी वन सेंट वाला एरिया देखने को मिलेगा, रेजिस्टेंस एरिया, और वहाँ से ऊपर अगर क्लोज करता है तो फिर वो सपोर्ट एरिया भी देखने को मिलेगा। प्रीवियसली ये वाला एरिया जो है फिफ्टी में इसको, ये भी सपोर्ट एरिया है, फोर्टी नाइन से लेके फिफ्टी सेंट वाला एरिया। तो ये वाला एरिया नेक्स्ट इसको रेजिस्टेंस एरिया है और वो सपोर्ट भी मेंटेन करेगा। वहाँ के बाद सिक्सटी टू और सिक्सटी टू के बाद फिर नेक्स्ट एरिया आपको सेवेंटी फाइव, और इसका, इसका ऑल टाइम हाई, क्योंकि यहाँ पर प्रीवियसली एक अच्छी वीक हमें देखने को मिली थी, यहाँ से एक मूवमेंट लिया था इसने, तो सिक्सटी टू फाइनल है। तो शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप सिक्सटी से ऊपर वाला एरिया देख सकते हो। लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है तो वन जितना आपको, आपको होल्डिंग रखनी है, one year, two year, three year, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर बाय करना है, होल्ड रखना है या सेल करना, जो भी चीज़ें करनी है वो यहाँ पर आप खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के बाद ही करें। जो लोग इसमें एंट्री देखना चाह रहे हैं वो लोग अभी यहाँ पर बढ़ते में एंट्री आपको नहीं लेनी है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो आप <clears throat> थोड़ा सा यहाँ से रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है। अगर ये थर्टी वाले एरिया से रिजेक्शन मिलता है तो आप एंट्री जो है वो ट्वेंटी सिक्स से नीचे, ट्वेंटी फाइव के अराउंड में आप ले सकते हैं। ट्वेंटी सिक्स से नीचे आ जाएगा और ट्वेंटी सिक्स से नीचे भी अगर ट्वेंटी सिक्स से ऊपर अगर फोर आवर की भी क्लोजिंग होती है तो फिर आप ट्वेंटी सिक्स से जैसे ही नीचे ये आता है तो आप ट्वेंटी फोर तक एक्यूमुलेट कर सकते हैं जो लोग एंट्री लेना चाहते हैं। ट्वेंटी सिक्स से लेके ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री तक एक एंट्री आपको ट्वेंटी फाइव के अराउंड में हो जाएगी और वहाँ से और नीचे आता ट्वेंटी थ्री के अराउंड में हो जाएगी। वो भी जब बीटीसी में रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिलेगा थोड़ा, तब ये एंट्री आपको मिल सकती है। बाकी आपको जल्दीबाजी नहीं करनी। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.